तो आज मैं एक्सप्लेन करूंगा एक horror comedy film babysitter killer queen को, जो कि 2017 में आई the babysitter film की डायरेक्ट सीक्वल है। इस फिल्म के अंदर फर्स्ट मूवी में हुए दो साल के बाद के इवेंट्स दिखाए गए हैं। इन दोनों ही फिल्मों को डायरेक्ट किया है एमसीजी ने। ये दोनों ही फिल्में Netflix पर इंग्लिश और हिंदी भाषाओं में आपको मिल जाएंगी। इस फिल्म में डेविल्स बाइबल के बारे में लिंक दिखाया गया है, जिसके बारे में मैंने एक सेपरेट वीडियो तब बनाई थी जब मेरा चैनल नया नया शुरू हुआ था। तो उस वीडियो को देखने का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और मेरी last psychological horror film Antichrist का भी बढ़िया फिल्म है, मस्ट वॉच। डेविल्स बाइबल वाली वीडियो की एडिटिंग उतनी अच्छी नहीं है एज चैनल तब बस स्टार्ट ही किया था, बट आप बस इन्फॉर्मेशन पर फोकस करना। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलना और comment भी जरूर करके जाना। तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। अब वीडियो को शुरू करने से पहले मैं कुछ व्यूअर्स के लिए BABYSITTER फिल्म की समरी और बैकग्राउंड दे देता हूं ताकि आपको फिल्म अच्छे से समझ आ जाए। जिन्होंने फिल्म देख रखी है तो स्क्रीन पर दिए गए टाइम स्टैम्प पर जाकर आप सीधा Killer Queen मूवी की एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं। तो BABYSITTER फिल्म के अंदर हमको 12 साल का कोल दिखाया जाता है जिसकी बेबी सिटिंग अक्सर बी किया करती थी। कोल के पेरेंट्स अपना रिलेशनशिप बचाने के लिए अक्सर घूमने फिरने जाया करते थे और ऐसी ही एक रात आती है जब कोल के पेरेंट्स को घर से बाहर जाना पड़ता है। अब कोल की पड़ोसन मेलानी उससे कहती है कि ये बेबी सिटर्स अक्सर घर में अपने बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड को लाया करती हैं, तो इस चीज को कोल आज रात कंफर्म करने का ठान लेता है। ये दोनों मस्ती मजाक करते हैं। बी कोल को एक अल्कोहल शॉट देती है, लेकिन कोल उसको चुपके से फेंक कर सोने का नाटक करने चला जाता है और बस वो नीचे आकर ये देखता है कि बी ने कुछ लोगों को अपने घर पर बुलाया हुआ था जिनका नाम था मैक्स, जॉन, सोनिया, एलिसन और सैमुअल। जिस दौरान बी सैमुअल को मार देती है और उसका खून इकट्ठा किया जाता है, मीनिंग कि ये सब एक कल्ट के मेंबर थे। यहाँ पर बी डेविल्स बाइबल सबको दिखाती है और बताती है कि इस बाइबल के पर्टिकुलर वर्ड्स को चैंट करते हुए अगर किसी मासूम बच्चे और सेक्रीफाइस किए हुए इंसान के खून को गिराया जाए तो उनकी इच्छाएं पूरी हो सकती हैं। इनोसेंट बच्चा यानी कि यहाँ पर कोल। ये सभी कोल को पकड़ने की कोशिश करते हैं, बट कोल एक एक करके अपने डर से उभरते हुए इन सभी को चालाकी से मार डालता है। ये सारी चीजें मेलानी यानी कि उसकी पड़ोसन और क्लासमेट को भी पता थी, एक्सेप्ट द डेविल्स बाइबल। अंत में बस बी बचती है जिस पर कोल आकर कार चढ़ा देता है और वो वहीं पर दब जाती है। वहां पर पुलिस और कोल के पेरेंट्स आते हैं, बट वहां पर अंदर जब फायर फाइटर जाता है तो बी उस पर अटैक करके भाग जाती है और किसी को भी नहीं मिलती। और बस अब कोल का ये कहना था कि अब उसको कभी भी BABYSITTER की जरूरत नहीं पड़ेगी। पहली फिल्म तो यहाँ पर खत्म हो जाती है।
लेकिन the babysitter killer queen film की शुरुआत होती है पहली फिल्म के हादसों के ठीक दो साल बाद, जहां पर कोल को पुराने हादसे याद आते रहते हैं। उसके पेरेंट्स, पूरा स्कूल सब उसको पागल समझते हैं कि दो साल पहले जो भी हुआ था वो सब बस उसके दिमाग की उपज थी, एस बी ने कोई भी सबूत नहीं छोड़े थे। कोल को उसके पेरेंट्स ये सब चीजें भूलने की मेडिसिन दिया करते थे, लेकिन उसकी पड़ोसन मेलानी उस पर भरोसा किया करती थी और वो उससे स्कूल में भी अच्छे से बिहेव किया करती। स्कूल के ही एक साइकाइट्रिस्ट के पास कोल जाया करता था टॉक थेरेपी करने, पर उसका कोई भी फायदा उसको नहीं होता। खैर अब एक दिन स्कूल में अचानक से ही एक अजीब सी लड़की फीबी एडमिशन लेने आती है, जिसकी खुद की लाइफ में कुछ दुख थे, और उसके लॉकर में किसी ने एक बनी डॉल रखा था जिसके ऊपर लिखा हुआ था it ends tonight along with a key. Cole के पेरेंट्स उसको साइकियाट्रिक स्कूल में भेजना चाहते थे, बट मेलानी कोल को अपने साथ लेक पार्टी में चलने का ऑफर देती है, जिसके चलते वो उसके साथ चला जाता है। बट उसी वक्त मेलानी का बॉयफ्रेंड जिमी और उसके दो दोस्त डिएगो और बूम बूम भी उसके साथ जाते हैं। मेलानी अपने पिता की कार चुरा कर लाती है वहां तक जाने के लिए, जो कि उसके पिता के लिए बच्चे से कम नहीं थी। वो सब वहां पर चले जाते हैं और आयरॉनिकली उस लेक पार्टी पर न्यू गर्ल फीबी भी थी। अब फाइनली कोल अपना पास्ट भूलकर मेलानी और उसके दोस्तों के साथ जाकर गेम्स खेलने लगता है, जिस दौरान डिएगो कोल से उसके पास्ट के बारे में सवाल करने लगता है। तो मेलानी कोल से डेविल्स बाइबल के बारे में जिक्र कर देती है, जिस पर कोल ये कहता है कि उसने तो कभी भी डेविल्स बाइबल के बारे में उसको नहीं बताया था। और बस तभी अचानक से ही मेलानी बूम बूम का गला काट कर उसको सेक्रीफाइस कर देती है, ये कहते हुए कि उन्होंने भी सेम किताब में सेटन के साथ डील करी है। डील के तहत इनोसेंट का ब्लड और सेक्रीफाइस होने के ब्लड को मिलाना होगा। तभी अचानक से ही वहां पर पिछली मूवी के सारे कैरेक्टर्स वहां पर आ जाते हैं, जिनके नाम थे सोनिया, मैक्स, एलिसन, जॉन, जो कि एक बात कहते हैं कि वो मर चुके हैं, लेकिन मेलानी की डील के चलते वो वापस लौट आए हैं और जैसे ही वो कोल को मार देंगे तो वो हमेशा के लिए जिंदा हो जाएंगे। लुक्स लाइक कि उनकी सोल को डीमन ने फॉर द टाइम बीइंग आजाद कर दिया था, तभी तो मर के भी वो वापस आ गए। एंड ये कोई कोल की आंखों का धोखा नहीं था, एज तभी उनके पास फीबी आ जाती है जो कि उनसे फ्यूल मांगती है, एज उसकी जेट स्की का फ्यूल खत्म हो गया था। वो सोचती है कि वो सब रोल प्ले कर रहे हैं, जिसके चलते कोल उसी को गलत समझने लगता है, एज उसके हाथ पर भी बी जैसा ब्लैक कैट का टैटू बना था। एनीवेज अब कोल फीबी के साथ ही भाग जाता है, बट मैक्स उसकी जेट स्की के फ्यूल टैंक पर एरो चला देता है, जिससे सारा का सारा फ्यूल इस लेक में गिरता हुआ चला जाता है और वो नेक्स्ट आइलैंड पर जाकर रुक जाते हैं। कोल और फीबी दोनों को इन चीजों पर यकीन हो जाता है और कोल को रिलैक्स पहुंचता है कि वो पागल नहीं है और ये सब असली में दो साल पहले हुआ था, जो कि आज फिर से हो रहा है। मेलानी काफी स्मार्ट थी तो वो ओशन के अंदर फ्यूल को तैरता हुआ देख लेती है और उस पर आग लगा देती है, जिससे जेट स्की में ब्लास्ट हो जाता है, जिससे कोल और फीबी थोड़ा सा हर्ट हो जाते हैं और इस कल्ट को पता चल जाता है कि वो कहाँ पर हैं।
कोल और फीबी अभी भी एक दूसरे के लिए अनजान ही थे, तो फीबी अकेले ही किसी की हेल्प मांगने के लिए निकल जाती है, जहां पर उसको एक साइको रेपिस्ट आदमी मिलता है जो कि फीबी के साथ जबरदस्ती करने लगता है। लेकिन तभी वहां पर कोल आकर उसको बचाता है और उस आदमी की कार में बैठकर जाने लगता है, पर कार की लाइट्स ऑन करते ही सामने साइको सोनिया आ जाती है जो कि इस रेपिस्ट को फायर गन से जला देती है। Serves you right mister psycho. But Cole Sonia को कार से टक्कर मारता है और कार के ऊपर रखा सर्फिंग बोर्ड आकर सीधा सोनिया के सर पर लगता है, जिससे उसका सर धड़ से अलग हो जाता है। बट तभी एक बढ़िया म्यूजिक और बॉन फायर के सामने से आते हुए इस कल्ट के बचे हुए मेंबर्स आते हैं, जो कि कोल को ढूंढने के लिए तीन तीन के ग्रुप में बढ़ जाते हैं, जैसे कि दो साल पुराने वाले मेंबर्स मैक्स, जॉन और एलिसन। बाकी नए वाले कल्ट के मेंबर्स थे मेलानी, जिमी और डिएगो। कोल और फीबी उसी कार के नीचे छुपे रहते हैं, जिस दौरान कोल के पैंट में एक रेटल स्नेक आ जाता है, जिसको फीबी पकड़कर उससे डिएगो को डरा देती है ताकि उन पर शक ना जाए, और उन सबके जाते ही वो दोनों भी वहां से भागने लगते हैं। एज फीबी का ये कहना था कि वो सुबह होने तक उसके मम्मी पापा के कैबिन में रुक सकते हैं, जो कि पास के ही आइलैंड पर हैं। ये दोनों भाग ही रहे थे कि तभी एलिसन इनको देख लेती है और उन पर गोलियां चलाने लगती है, जिसके चलते हमको ये दिखाया जाता है कि एलिसन न्यूज रिपोर्टर बनने के चक्कर में ही बी के साथ काम करने लगी थी, यानी कि डेविल के साथ डील। बट ये दोनों ही एक पहाड़ी की पतली सी जगह से खिसकते हुए नीचे आ जाते हैं, बट एलिसन वहीं फंस जाती है और उसको नीचे निकालने के चक्कर में एलिसन का भी सर धड़ से अलग हो जाता है, मीनिंग वो फिर से मारी जाती है। कोल और फीबी अब लेक के किनारे आते हैं, जहां एक बोट उनको दिखती है जो कि एक पासवर्ड के जरिए ऑन होती थी। ये बोट मैक्स की थी, तो तभी वहां पर मैक्स और जॉन आ जाते हैं। मैक्स यहाँ पर एक बेवकूफी कर देता है कि ये उसके फेवरेट सॉन्ग से इंस्पायर्ड है। तभी कोल और फीबी इस सॉन्ग में इस्तेमाल हुए कोड को डाल देते हैं और बोट स्टार्ट हो जाती है। But Max extra attached life boat में बैठकर उनका पीछा करने लगता है और जॉन बस यही कहता है कि पिछली फिल्म में वो शुरुआत में ही मर गया था, चलो इस बार ऐसा नहीं हुआ। इस फिल्म के अंदर मजाक मस्ती काफी है एज ये हॉरर कॉमेडी है। खैर ये दोनों किसी तरह से मैक्स को भी मार देते हैं और बच जाते हैं। मीनवाइल अब बस जॉन, डिएगो, जिमी और मेलानी बचते हैं, जो कि आपस में ही बात करने लगते हैं और लड़ने लगते हैं। बट तभी डिएगो और जिमी डेविल से की हुई डील को तोड़कर वहां से जाने का सोचते हैं, जिसकी सजा के रूप में डेविल उन दोनों को ही जान से मार देता है। मेलानी अब सैटेलाइट फोन की मदद से कोल के डैड को फोन लगा देती है, जो कि उसके ही डैड के साथ में बैठे हुए जॉइंट मार रहे थे। वो उन दोनों को ही वहां पर आने के लिए कहती है ताकि वो कोल को आसानी से पकड़ सके। और बस मेलानी कोल के पिता कार में बैठकर लेक की तरफ आने लगते हैं और मेलानी जॉन उस कैबिन की तरफ बोट में बैठकर उन दोनों का पीछा करते हैं। अब आपको याद होगा कि फीबी को एक बनी मिला था जिस पर एक चाबी थी, तो वो इसी कैबिन की चाबी थी। कोल और फीबी अब उस कैबिन के बेसमेंट में जाते हैं, जो कि फीबी का सीक्रेट रैबिट होल था। वो बताती है कि वो बचपन में वहां पर बहुत ही ज्यादा सेफ फील किया करती थी, दोनों काफी ज्यादा इमोशनल हो जाते हैं और फिर इंटीमेट होते हैं। इंटीमेट होने के बाद में फीबी कोल को बताती है कि बचपन में उसका बनी खो गया था, जिसको ढूंढने के लिए उसके माँ बाप और उसकी BABYSITTER अलग अलग कार्स में थे, बट दोनों ही सिंगल वे में अपोजिट रास्ते से आ रहे थे। फीबी अपनी BABYSITTER को अपने बनी के पास में ले जा रही थी जहां वो खोया था, और उसके माँ बाप उस बनी को ढूंढकर फीबी के पास में लेकर आ रहे थे। उनका आपस में ही एक एक्सीडेंट हुआ और उसके माँ बाप मर गए, जिसका दोषी वो आज तक खुद को माना करती थी। जिस पर कोल ये कहता है कि वो बहुत ही बहादुर लड़की है, बट तभी मेलानी कोल के पिता को डेविल और कल्ट की बातों पर भरोसा ना करने को कहकर कैबिन में ले आती है, जहां जॉन और मेलानी का पिता भी था। फीबी कोल को बाहर जाने से मना करती है क्योंकि ये एक चाल थी, बट तभी वहां पर फीबी बताती है कि वहां उसके पिता के हथियार रखे हुए हैं, बट वहां पर एक नंबर वाला लॉक था। एंड गेस व्हाट, उस बनी के ऊपर एक मैसेज था कि इट एंड्स टुनाइट, जिसके पीछे कुछ नंबर्स भी थे जो कि इस लॉक के ही थे। वो लॉक को ओपन करके वहां से हथियार निकालते हैं और बाहर चले जाते हैं। बस तभी कोल जॉन पर हमला करता है, बट वो बच जाता है और उसकी डील भी हमको दिखाई जाती है कि बी उसके पास आई थी क्योंकि वो एक सिंगर बनना चाहता था। Now John tries to kill Cole, but तभी वहां पर वो तलवार घुमाता है तो झूमर ऊपर से नीचे गिरता है, जिससे जॉन की भयानक तरह से मौत हो जाती है। फीबी एक बड़े से नाइफ को सीधा मेलानी के ऊपर फेंकती है, but she catches it as उसके पास डिमोनिक शक्तियां थी। वो दोनों ही अब वहां से भाग जाते हैं और मेलानी को उसका पिता रोकने की कोशिश करता है, but she kills him as well. अब कोल को बेहोशी का इंजेक्शन लगाकर उसका पिता अपने साथ ले जाने लगता है और फीबी को लड़ाई में हराकर मेलानी उसको कैप्चर कर लेती है। अब कोल को अपने पिता की कार में होश आता है और वो सीधा फीबी को बचाने के लिए पहुंच जाता है। कोल वहां पर रिचुअल के लिए रेडी था, लेकिन तभी वहां पर एंट्री होती है अति सुंदर समारा वीविंग यानी कि बी की। उसको देखते ही फीबी ये बोलती है कि ये तो उसकी BABYSITTER थी, जिस दौरान एक्सीडेंट हुआ था तो वो BABYSITTER कोई और नहीं बल्कि बी थी। फीबी को बताया गया था कि उस दिन उसके अलावा कोई और नहीं बचा था, बट बी बताती है कि उसने सेटन से डील की थी उसकी जिंदगी बचाने के लिए। अब बस कोल का खून निकालकर बूम बूम के खून के साथ मिला लिया जाता है, जिस दौरान मैक्स, जॉन, एलिसन और सोनिया फिर से जिंदा हो जाते हैं। आई I mean mean, कितनी बार जिंदा होंगे ये लोग, मौत ना हो गई मजाक हो गया। अब ये सब एक एक करके इस खून को पीते हैं, लेकिन तभी उनकी इच्छाएं पूरी नहीं होती बल्कि उनको खून की उल्टियां होने लगती हैं, जिससे होता यह है कि उन सभी की सोल को सेटन सैक्रिफाइस के रूप में ले लेता है। तभी हमको ये पता चलता है कि कोल अब इनोसेंट और प्योर नहीं था, एज वो फीबी के साथ इंटीमेट हुआ था। और अब यहाँ पर खुलते हैं असली पत्ते। असल में ये सब बी का करा धरा था।
आपको याद होगा कि फीबी के लॉकर में एक बनी मिला था, तो वो किसी और ने नहीं बल्कि बी ने ही रखा था। तो ये सब स्टार्ट कैसे होता है? तो जब फीबी का एक्सीडेंट हुआ तो उसने सेटन से फीबी की जान बचाने के लिए डील करी थी, जिसके बदले में वो कुछ सोल्स उसको देगी। अब यहाँ पर मेरी दो थ्योरीज हैं कि या तो फीबी की जान के बदले करी गई डील के लिए बी ने कोल को मारने की कोशिश करी थी, एज डेविल को एक प्योर सोल देनी थी, एंड लेटर ऑन जब फर्स्ट मूवी के एंड में कोल ने बी के ऊपर कार चढ़ा दी थी तो कोल ने उसको ये कहा था कि वो उससे बहुत प्यार करता था और भरोसा किया करता था, जिसके चलते वो बदल गई। ऐसा बी ने खुद इस फिल्म के अंदर बताया। तो यहाँ पर बी ने डिसाइड किया कि वो खुद को सेक्रीफाइस कर देगी उनको बचाने के लिए, या फिर वो बहुत पहले से ही सेटन से डील करती आ रही होगी और बस कोल ने उसका हृदय परिवर्तन कर दिया, जिसके चलते उसने सेटन को सेक्रीफाइस के रूप में अपने ही कल्ट को दे दिया। अब अचानक से ही वहां पर कोल का पिता आ जाता है जो कि बी को देखकर शॉक्ड हो जाता है और बस तभी बी ये कहती है कि सेटन के साथ का खेल कभी भी ड्रॉ नहीं किया जा सकता, या तो हार या फिर जीत, और सारे के सारे डीमंस को मरना होगा। बी का ये कहना था कि अभी भी एक डीमन बाकी है जिसको सेक्रीफाइस होना होगा, जो कि वो खुद है, और बस तभी बी भी उस खून को पी लेती है और नर्क से ब्लैक फ्यूम्स आकर बी को भी अपनी दुनिया में ले जाते हैं और वो डेविल्स बाइबल वहीं गिर जाती है। कोल का पिता वहां पर आता है और वो बताता है कि उसने बी को एक काले धुएं में खत्म होते हुए देखा है और वो समझ जाता है कि कोल पागल नहीं था। अब फाइनली कोल ठीक हो जाता है और उसको फीबी के रूप में एक परफेक्ट लव मिलता है। मूवी के एंड क्रेडिट सीन्स में हम देख पाते हैं कि मिट्टी से उभरती हुई एक डेविल्स बाइबल खुलती है और अपने अगले शिकार का इंतजार करती है और बूम, फिल्म यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी the babysitter killer queen की कहानी। उम्मीद करता हूं कि आपको ये अच्छी लगी होगी। फिल्म के अंदर मुझे एक चीज बहुत ही अटपटी सी लगी, लाइक पहली फिल्म में डेविल्स बाइबल का जो रिचुअल था वो बी ने अलग बताया था। वहां पर बी ने यह कहा था कि किसी को सेक्रीफाइस करने के बाद एक इनोसेंट के ब्लड को उस बुक के ऊपर डालकर कुछ वर्ड्स को चैंट करना होगा, बट यहाँ पर कुछ अलग ही दिखाया गया। इनफैक्ट बुक का तो कोई जिक्र ही नहीं था। बूम बूम के ब्लड और कोल के ब्लड को मिक्स करके उन्होंने पिया। तो मेरे हिसाब से ये रिचुअल शायद उनकी खुद की सोल को सेक्रीफाइस करने के लिए होगा ताकि कोल और फीबी बच जाए। ये फिल्म हंसी मजाक वाली है, डायलॉग्स ठीक ठाक हैं और हाँ, ये रिचुअल दो साल बाद ही किया जा सकता था, तभी तो बी ने दो साल का वेट किया, अदरवाइज वो क्यों इतने टाइम रुकती। मे बी उसने फीबी और कोल को बचाने का ये तरीका ढूंढा। डेविल्स बाइबल के अंदर पक्का इसके लिए कुछ ना कुछ रिचुअल होगा जो कि इस फिल्म के एंड में परफॉर्म किया गया था। फीबी के हाथ पर ब्लैक कैट का सिंबल था जो कि बी के हाथ में भी था, तो वो उसकी BABYSITTER थी, तो शायद से उसकी याद में उसने ऐसा किया होगा, यानी कि ये टैटू बनवाया होगा।
और बी और फीबी नाम कितना मिलता जुलता है। अब चलो बी नहीं फीबी ही सही। मुझे पर्सनली फिल्म एंटरटेनिंग तो लगी, बट रन टाइम बहुत ज़्यादा था, ऑलमोस्ट टू आवर्स। एंड जिसने पहली फिल्म देखी है तो उसको ये वाली मूवी ऐसी लगेगी कि सब कुछ तो पता ही था कि ये किस बारे में है। फर्स्ट फिल्म के अंदर एक सस्पेंस था कि ये सब लोग हैं कौन, क्या मकसद है, बट इस फिल्म में आपको वो फील नहीं आएगी। एंड कहानी बहुत ही ज़्यादा प्रिडिक्टेबल है। लाइक like मुझे बिल्कुल शुरुआत में ही समझ आ गया था कि मेलानी इसमें शामिल है, एज वो कोल की बातों को दबाने की कोशिश करती थी। जब भी वो उससे कहता कि दो साल पहले जो कुछ हुआ उस पर उसको भरोसा है या फिर नहीं, तो वो बातों को गोलमोल कर देती थी। उसका कोल को अजीब नजरों से देखना, बॉयफ्रेंड होते हुए भी उसके साथ रोमांस करने की कोशिश करना, ये सब काफी ज्यादा वियर्ड था अबाउट हर। फिल्म के अंदर काफी सारे फनी सीन्स हैं जो कि मजा दिलाते हैं। मूवी आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों भाषाओं में ही मिल जाएगी और दोनों ही डबिंग काफी अच्छी हैं। इसमें कैबिन इन द वुड्स का रेफरेंस है, हॉलीवुड आलिया रणबीर का रेफरेंस, आत्मनिर्भर बनने के मीम्स, तो ये सारी चीजें आपको फिल्म के अंदर सुनने को मिलेंगी। फिल्म के अंदर सॉन्ग्स भी हैं जो कि सही थे, जो कि बीच बीच में आ रहे थे। तो ओवरऑल एक ठीक एक्सपीरियंस था, बट हाँ मुझे डर कहीं भी नहीं लगा। सो डरने की उम्मीद से इस फिल्म को बिल्कुल भी मत देखना। उस मामले में ये फिल्म मुझे थोड़ी सी कमजोर लगी। कॉमेडी थोड़ी ज्यादा ही है। बात करें मेलानी की, तो उसने ऑनलाइन फेमस होने के लिए ये डील करी थी और इन सबको बी ने ही फंसाया था। And I don't know why Melanie ने ऐसा किया। आई I mean mean, उसको यहाँ शामिल करने का मकसद ही समझ नहीं आया। तो यहाँ पर कुछ कुछ चीज़ें अजीब थी, कुछ चीज़ें ठीक थी। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को, वीडियो को सबके साथ में शेयर करना। तो मैं आप सबको मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।